नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका कृषि जागरण यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गुडलक प्लांट से भी आप लाखों की कमाई कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, घर में छोटे-छोटे सजावटी पौधों में से कुछ पौधों को लोग सिर्फ इसलिए अपने घर में रखते हैं कि इनसे गुडलक आता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इनमें से बैंबू प्‍लांट आपके बैंक बैलेंस को भी बढ़ा सकता है? हम इस प्लांट से होने वाले किसी चमत्कार की नहीं, बल्कि इसके बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं। जी हाँ, अगर आप घर के आहते या छोटे से खेत में इसकी नर्सरी लगाकर कारोबार करें तो आप इनसे अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। आइए जानते हैं किस तरीके से गुडलक प्लांट को लगाया जाए। आपके पास अगर 50 से 100 वर्ग फुट की खाली जगह है तो आप इन plants की नर्सरी शुरू कर सकते हैं। अगर इतनी ज़मीन भी नहीं है तो चंद गमले रैक में रखकर भी आप इन plants को रख सकते हैं। शुरुआत में आपको महज 10 से बीस हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आप बीज व अन्य सामान खरीद सकें। महज तीन महीनों की मेहनत और देखरेख के बाद ही आपकी कमाई होनी शुरू हो जाएगी। बैंबू प्‍लांट आपको करा सकते हैं लाखों की कमाई। जी, इन दिनों घरों में छोटे-छोटे बैंबू यानी बांस के पौधे देखने को मिलते हैं। दरअसल इसे सकारात्मक ऊर्जा का स्रोत माना जाता है। यही कारण है कि इसकी इन दिनों काफ़ी डिमांड है और इसकी कीमत भी कुछ सौ रुपए से लेकर हजारों में है। ऐसे में सिर्फ बैंबू प्‍लांट की नर्सरी ही आपको मोटी कमाई करा सकती है। बस इसके लिए थोड़ी सी ट्रेनिंग की आपको ज़रूरत पड़ेगी। 10 से 20 डंठल वाला paudha दो सौ रुपये और इससे ज़्यादा का paudha दो हज़ार रुपये तक का मिलता है। यदि आप हर दिन पाँच plants को भी बेचते हैं तो कमाई का आंकड़ा लाख रुपए महीने से ऊपर चला जाएगा। आइए जानते हैं कि इस बैम्बू की कलम कहाँ से मिलेगी। जी हाँ, दरअसल बैंबू प्‍लांट की नर्सरी लगाने के लिए आपको पहले वन विभाग या सर्टिफाइड बैंबू नर्सरी से इसकी कलम खरीदनी होगी। बैंबू प्‍लांट की बोनसाई बिल्कुल आसान है या किसी भी विशेषज्ञ से एक या दो दिन की ट्रेनिंग में सीखी जा सकती है। बैम्बू की कलम को एक गुच्छे की तरह रखकर इस पर प्लास्टिक या तांबे का तार बांध दिया जाता है। इसके बाद इन्हें पानी के बर्तनों में कांच की गोलियों या साफ कंकरों के साथ रखा जाता है ताकि ज़रूरत भर ही ये बढ़ सकें। करीब एक माह बाद ही कलमों पर पत्तियां आनी शुरू हो जाती हैं, लेकिन ध्यान रहे कि इनको धूप कम से कम ही लगे। आइए जानते हैं कि इसकी बिक्री कैसे करी जाए। इन दिनों लोग सजावटी पौधे भी ऑनलाइन खरीद रहे हैं। आप अपने कारोबार को भी ऑनलाइन कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट ऑनलाइन नहीं बेचना चाहते तो किसी भी ऑनलाइन शॉपिंग साइट पर बतौर सेलर आप अपने पौधों को बेच सकते हैं। बैंबू प्‍लांट को अगर एक दो दिन पानी से बाहर भी रखा जाए तो बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ता है, लिहाजा शिपिंग टाइम में प्लांट खराब नहीं होगा। किसान भाइयों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व लाइक करें। इसके साथ ही आप कृषि जागरण यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।